Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप ना यूनिवर्स को कितना याद रखते हो। दरअसल ना हम अपने कामों में खो जाते हैं, अपनी विश को मांगने में लग जाते हैं, अपने प्रोसेस को करते रहते हैं और ये फील करते रहते हैं ना कि यूनिवर्स हमारी मदद करे। पर यहाँ पे ना आपको अपने आप को चेक करना है और ये देखना है कि इन सब के बीच में वो रिश्ता कहाँ पे है जो आपका यूनिवर्स के साथ है। जी हाँ, आप अपने पूरे दिन के कामों में, अपने हर एक कामों में, अपनी विश को मांगते समय, अपने प्रोसेस को करते समय किस तरह से अपने भीतर उस डिवाइन कनेक्शन को फील कर रहे हो, आप कैसा फील कर रहे हो जैसे आप यूनिवर्स के साथ इस समय कनेक्ट हो, आपकी बातें यूनिवर्स सुन रहे हैं, आपका ये कनेक्शन क्या पूरे दिन डिवाइन पावर या यूनिवर्स के साथ है, उस डिवाइन सोर्स के साथ क्या है? अगर ये कनेक्शन आपका यूनिवर्स के साथ बन गया है ना, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी जो जो चीज़ें आप उनसे मांग रहे हो ना वो आपको मिलने वाली है। क्योंकि हमारा जब ये कनेक्शन यूनिवर्स के साथ बन जाता है ना तो हम ना परेशान नहीं होते हैं, हम छोटी-छोटी मुश्किलों में ना घबराते नहीं हैं और हमारा एक एक प्रोसेस ना बहुत पावरफुली डन होते जाता है, क्योंकि वहाँ पे ना रेजिस्टेंस की कोई भी एनर्जी नहीं रहती है, क्योंकि हम अपना पूरा लव, हम अपना पूरा कनेक्शन ना यूनिवर्स के साथ बना चुके होते हैं। अगर आप इस कनेक्शन को फील नहीं कर रहे हो ना, तो आपको एक मिनट रुक के पूरे दिन में यह चेक करना है कि कहाँ पे मेरी पूरी एनर्जी जा रही है, क्या मैं यूनिवर्स के साथ अलाइन हूँ, क्या मैं डिवाइन पावर के साथ अलाइन हूँ। क्योंकि जो कुछ भी आपको आपकी लाइफ में मिलता है ना वो यूनिवर्स और गॉड के द्वारा ही मिलता है। तो आप इन चीज़ों को मांगने के समय ना उन्हें मत भूलिए, उनका साथ मत भूलिए, क्योंकि जब ना यूनिवर्स देते हैं ना तो आपसे ना कोई छीन नहीं सकता। तो जब आप यूनिवर्स को सारे रिश्तों के पहले रखते हो ना, उस गॉड को सारे रिश्तों के पहले रखते हो ना, तो आपको आपकी लाइफ में ना सब कुछ मिल जाता है। याद रखिए, जो हर काम के पहले गॉड को, यूनिवर्स को चूज करता है ना, उसे ही सब कुछ मिलता है। आप सारी चीज़ों से ऊपर सिर्फ गॉड को रखिए और उसके बाद देखिए आपकी लाइफ में कैसे मैजिकल चेंजेस ना नजर आने लग जाते हैं। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.